हम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 22 जुलाई दिन शुक्रवार को सावन माह की नवमी तिथि है। इस नवमी तिथि के अवसर पर आप भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। वैसे तो सावन का पूर्ण महीना भगवान शिव को समर्पित होता है। यदि इस सावन के महीने में हम भगवान शिव को प्रसन्न कर लेते हैं तो हमारे जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती है। यदि आपकी भी कोई मनोकामना है जो अनेकों प्रयास और अनेकों उपाय के बाद भी पूर्ण नहीं हो पा रही है, तो इस नवमी तिथि पर आप यह उपाय अवश्य करिएगा। बहुत ही छोटा सा और सरल सा उपाय है। इसके लिए आप अपनी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए 11 बेलपत्र ले लें। 11 बेलपत्र आपको छांट कर लेनी है। कोमल कोमल सी आप बेलपत्र ले लें, क्योंकि बेलपत्र भगवान शिव को अति प्रिय होती हैं। साथ में आपको मात्र एक काली मिर्च लेनी है। जी हाँ, साबुत काली मिर्च आप ले लें और 11 बेलपत्र ले लें। एक लोटा जल ले लें। अब आपको क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर जाना है और अपनी मनोकामना को कहते हुए सबसे पहले एक काली मिर्च आपको अर्पित करनी है शिवलिंग पर। उसके बाद एक एक करके बेलपत्र अर्पित करना है 11, और 11 बार ही आपको Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करना है। फिर जल की एक धार बनाते हुए आपको पूर्ण शिवलिंग पर जल अर्पित करना है। भगवान शिव से प्रार्थना करना है कि आपकी मनोकामना पूर्ण हो। आप इस मनोकामना के लिए यह एक विशेष उपाय कर रहे हो। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, आपको यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam, हर हर महादेव, Om namah shivaya लिखकर मुझे अवश्य बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं या मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव। धन्यवाद।